नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ कोमल गंगवार। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस को एक के बाद एक कई झटके लग रहे हैं और इसी कड़ी में आज भी कांग्रेस के एक पूर्व विधायक ने पार्टी का दामन छोड़ दिया है और बीजेपी की सदस्यता हासिल कर ली है। रतलाम के आलोट से भी कांग्रेस विधायक रहे मनोज चावला ने आज बीजेपी ज्वाइन कर ली है। इस दौरान मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव उन्हें सदस्यता दिलाने पहुंचे थे। चावला ने सीएम के सामने बीजेपी की सदस्यता ग्रहण की है। उनके साथ कांग्रेस के कई और कार्यकर्ता भी बीजेपी में शामिल हुए हैं और इससे पहले चावला ने प्रदेश कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष जीतू पटवारी को इस्तीफा भी भेज दिया था। एक तरफ कांग्रेस में टूट देखने को मिल रही है तो दूसरी तरफ बीजेपी तंज कस रही है। बीजेपी का कहना यह कि जीतू पटवारी खुद अपने वरिष्ठ और अनुभवी नेताओं का मजाक उड़ा रहे हैं।
तरफ जहां कांग्रेस छोड़ने वालों की लाइन लगी है, कांग्रेस से पलायन रुकने का नाम नहीं ले रहा है, उसके बाद जो कांग्रेस के नेताओं के बयान आ रहे हैं वो बड़े आश्चर्यजनक आ रहे हैं। जीतू पटवारी कह रहे हैं कांग्रेस की बिल्डिंग पुरानी हो चुकी है, नई बिल्डिंग बनाने के लिए प्लाट समतल करना पड़ेगा, नई पार्टी बनाएंगे, युवा पार्टी बनाएंगे। एक तरफ वो अपने वरिष्ठ और अनुभवी नेताओं का ऐसा कहकर मजाक उड़ा रहे हैं, उन्हें जर्जर बता रहे हैं और कह रहे हैं कि उनके जाने से पार्टी प्लाट समतल होगा। ऐसा लग रहा है कि शायद वो उनको रोकने के बजाय उनके जाने से खुश हो रहे हैं।
देखिए, वो मनोज भाई पे एक केस लगाया था भाजपा की सरकार ने, लूटपाट का, जो गोदाम का, खाद का, हो सकता है उसका दबाव बनाया हो या जो भी आ, हालात रहे हों। आज हम जिस तरह से हालात देख रहे हैं, लोकतंत्र को शर्मसार करने वाले हैं। एक राजनीतिक दल जो सत्ता में है, भारतीय जनता पार्टी, निरंतर दबाव बनाने के लिए मुकदमेबाजियों में लगा है, रेडबाजी में लगा है। जिस तरह से अनैतिक इस्तेमाल किया जा रहा है या क्या लें दुरुपयोग किया जा रहा है जांच एजेंसी का, वो भी सबके सामने। मुझे नहीं मालूम उन्होंने क्यों छोड़ी है, लेकिन जो लोग छोड़ रहे हैं सर्वाधिक व्यापार बचाने के लिए छोड़ रहे हैं, सर्वाधिक अपने आप को जेल से बाहर रखने के लिए छोड़ रहे हैं। कांग्रेस का कार्यकर्ता डटा हुआ है मैदान में और ये कार्यकर्ता ही है किसी भी राजनीतिक दल का जो उसको कामयाबी दिलाता है।
एक तरफ कांग्रेस में इस्तीफों का दौर जारी है तो वहीं दूसरी ओर नेता बड़ी संख्या में बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कि चुनाव से पहले कांग्रेस में आखिर क्यों बिखराव हो रहा है। कांग्रेस में जनाधार की कमी है, पार्टी की बिगड़ती हालत, नेताओं की बातों को नहीं सुनना, हाई कमान को जमीनी हालत से मतलब नहीं है, एक ही परिवार के चक्र में कांग्रेस फंसी है, ये एक बड़ा सवाल है। शीर्ष नेतृत्व से भरोसा खत्म हो गया, पार्टी में अंतरकलह, ये कई ऐसे कारण जिनके कयास लगाए जा रहे हैं। कांग्रेस नेता लगातार पार्टी छोड़ बीजेपी में आ रहे हैं और इसके पीछे कई बड़ी वजह सामने आ रही है। बीजेपी सरकार के विकास कार्यों से प्रभावित प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता का भी असर, बीजेपी के सनातन वाले एजेंडे का भी समर्थन, बीजेपी नेतृत्व से प्रभावित नेता, बीजेपी में सबको बराबर सम्मान का भी प्रभाव।
जी मीडिया संवाददाता आकाश द्विवेदी हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। आकाश, बीजेपी का कुनबा बढ़ना और कांग्रेस का घटना कहीं ना कहीं बड़े सवाल खड़े कर रहा है, जो कयास लगाए जा रहे हैं कि अंतरकलह या फिर हाईकमान से ना मेल खाना या फिर भरोसा उठ जाना, कई ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि ये कारण हो सकते हैं कि बीजेपी बढ़ रही है और कांग्रेस घट रही है।
देखिए, विधानसभा चुनाव में जिस तरीके से मध्य प्रदेश में कांग्रेस को करारी हार का सामना करना पड़ा, उससे कहीं ना कहीं कार्यकर्ताओं का मनोबल टूटा है। इसके साथ ही आपसी नेताओं से सामंजस्य, ये भी एक बड़ी वजह मानी जाती रही है, क्योंकि जो बड़े नेता हैं कहीं उनके साथ कार्यकर्ताओं के बीच संवाद ना हो पाना, इससे कार्यकर्ताओं की नाराजगी और इस वजह से कई बार बगावत, और अब बगावत इस स्तर पर पहुंच चुकी है कि पार्टी के नेता लगातार पार्टी छोड़ रहे हैं। हालांकि कांग्रेस का दावा है कि जिन नेताओं को बीजेपी ज्वाइन करा रही है उन्हें कहीं ना कहीं डर दिखाया जा रहा है। कुछ लोग अपने व्यापार को बचाने के लिए, कुछ लोग खुद को बचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी की शरण में जा रहे हैं और बीजेपी इस तरीके से लोकतंत्र को खत्म करने की कोशिश कर रही है। लोगों को डरा धमकाकर अपने पाले में लाने की कोशिश की जा रही है, कांग्रेस पार्टी का दावा है। और बीते, बीते कुछ महीनों से अगर हम तस्वीरें देख रहे हैं तो लगातार कांग्रेस में टूटन देखने को मिल रही है, कांग्रेस बिखरी हुई नजर आ रही है। अब कांग्रेस की नई टीम मध्य प्रदेश में कमान संभाली और नई टीम ये टूट कैसे रोक पाती है देखना सबसे महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि जो नेता कांग्रेस पार्टी छोड़ रहे हैं उन नेताओं में कई नेता ऐसे हैं जिनका अच्छा जनाधार भी है, लेकिन कुछ नेताओं के बड़े खास लोग भी बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं। ऐसे में पार्टी के ऊपर मनोवैज्ञानिक दबाव निश्चित तौर पर पार्टी कार्यकर्ताओं पर भी बन रहा है। और लोकसभा चुनाव के पहले जो राजनीतिक परिस्थितियां उत्पन्न हो रही हैं, कहीं कांग्रेस पार्टी को और कमजोर न कर दें, ये भी एक बड़ी चुनौती कांग्रेस पार्टी के सामने रहेगी। हालांकि अभी भी कांग्रेस एक ही सीट पर काबिज है, वो छिंदवाड़ा है, और छिंदवाड़ा में भी लगातार बीजेपी कांग्रेस को तोड़ने में जुटी हुई है। और आने वाले समय में अगर यही सिलसिला जारी रहा तो पार्टी को नए सिरे से संगठन को खड़ा करने की जरूरत पड़ेगी। न्यू ज्वाइनिंग टोली, टोली के जो प्रमुख है नरोत्तम मिश्रा, उनका दावा है कि अब तक 1600 से अधिक, माफ कीजिएगा 16,000 से अधिक कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन किया है। अगर ये दावा सही है तो ये आंकड़ा बहुत बड़ा है और निश्चित तौर पर कांग्रेस को चिंतन करने की, मंथन करने की जरूरत है। चिंतन मंथन के साथ ही नेताओं को समझाने की, उनके साथ सामंजस्य बिठाने की भी कहीं ना कहीं जरूरत महसूस होती है, क्योंकि मध्य प्रदेश में दो ही बड़ी राजनीतिक पार्टियां हैं, एक कांग्रेस पार्टी और बीजेपी। इन दो राजनीतिक पार्टियों के बीच ही राजनीतिक मुकाबला और सियासी रार हमें देखने को मिलता है। और दूसरी ओर अगर दूसरी राजनीतिक पार्टी अगर इस कदर से कमजोर होती है तो ये उसके लिए चिंता का विषय है, क्योंकि कई बड़े नाम ऐसे हैं। मनोज चावला भी कांग्रेस के सक्रिय नेता के तौर पर जा, जाने जाते रहे हैं।
हाँ।
इसके पहले सुरेश पचौरी जो पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे हैं और कांग्रेस के कद्दावर नेता माने जाते रहे हैं, वो भी बीजेपी में शामिल हुए। तो इससे कहीं ना कहीं जो सवाल है वो उठने लाजमी है और कांग्रेस को इस पर चिंतन करने की जरूरत है।
हम्म। निश्चित तौर पर आकाश, शुक्रिया ये महत्वपूर्ण तथ्य हमसे साझा करने के लिए।